Hello everyone, today we discuss about the cycloalkenes. Cycloalkenes क्या होती हैं? तो साइक्लोएल्कीन्स हाइड्रोकार्बन वलय में एक द्विबंध के आने से निर्मित यौगिक क्या कहलाता है? साइक्लोएल्कीन। पाँच एवं उससे कम कार्बन परमाणु युक्त साइक्लोएल्कीनें केवल सिस रूप में ही पाई जाती हैं। जैसे हम यहाँ देखें साइक्लोप्रोपीन, साइक्लोब्यूटीन और साइक्लोपेंटीन, इन सब में क्या है, एक डबल बॉन्ड है, इस कारण से इन सबको क्या बोल रहे हैं हम, साइक्लोएल्कीन। छह कार्बन परमाणु युक्त साइक्लोहेक्सीन की वलय थोड़ी बड़े होने के कारण ट्रांस रूप में आ सकती है, जिसकी संभावित संरचनाएं निम्न प्रकार से। ये है सिस साइक्लोहेक्सीन, जिसमें कि दोनों हाइड्रोजन क्या है, सिस पोजीशन पे, जबकि ट्रांस में ये एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं। अब इसके बनाने के मेथड्स, सबसे पहले हम देखेंगे डील्स एल्डर अभिक्रिया। तो साइक्लोएल्कीन बनाने की यह सर्वाधिक प्रचलित एवं महत्वपूर्ण मेथड है, जिसमें कि साइक्लोहेक्सीन एवं उसके व्युत्पन्न आसानी से बनाए जा सकते हैं। इसमें जो संयुग्मित डाइन है वो एल्कीनों के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती है, साइक्लोहेक्सीन। यहाँ हम देखें ये है एथीन और यह है वन थ्री ब्यूटाडाइन। इसमें बॉन्ड इस प्रकार से टूट रहा है, ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा और ये वाला यहाँ से, तो ये वाला यहाँ जुड़ जाएगा और ये वाला यहाँ जुड़ जाएगा। इस प्रकार से किसका निर्माण होता है, साइक्लोहेक्सीन। चक्रीय कीटोन से भी साइक्लोएल्कीनें बनाई जा सकती हैं। इसमें चक्रीय कीटोन को पहले क्या किया जाता है, उसका रिडक्शन करके उससे क्या बनाया जाता है, चक्रीय एल्कोहल, और फिर उसके निर्जलीकरण द्वारा साइक्लोएल्कीनों का विरचन होता है। जैसे हम यहाँ देखें साइक्लोहेक्सेनोन, इसकी सोडियम और एथेनॉल की प्रेजेंस में क्रिया करवाए तो ये कीटोनिक ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एल्कोहल ही ग्रुप में। तो ये क्या बना हमें, साइक्लोहेक्सेनोन। फिर जब हम इसका निर्जलीकरण कराएं, अर्थात यहाँ से एक एच टू मोलिक्यूल रिमूव हो जाएगा और हमें क्या प्राप्त होगा, साइक्लोहेक्सीन। नेक्स्ट मेथड हम देखेंगे एसिटोएसिटिक एस्टर के उपयोग से उपयुक्त डाई हैलाइड लेने पर three five six seven carbon परमाणु युक्त साइक्लोएल्कीन व्युत्पन्न बनाए जा सकते हैं। इस विधि द्वारा चार कार्बन परमाणु वाला साइक्लोएल्कीन नहीं बनता। उदाहरणार्थ साइक्लोहेक्सीन व्युत्पन्न को हम निम्न प्रकार से बना सकते हैं।
ये है प्रोपिलिडीन डाइब्रोमाइड। इसकी किससे क्रिया करवाई जाती है? एसिटो एसिटिक एस्टर से। तो ये है सोडियम उसका। अब यहाँ से क्या निकल जाएगा? एन ए बी आर और यहाँ से ये C H two C S C double O C two H five C O C S three. इसमें क्या कौन सी कीटोइनोल चलावयवता पाई जाती है? तो क्या होगा? ये वाला एच यहाँ से टूटेगा और ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ पर क्या जुड़ जाएगा? एच। फिर यहाँ से क्या निकल जाएगा? एच बी आर. इस प्रकार से हमें प्राप्त होता है। और साइक्लोहेक्सेन व्युत्पन्न को हम निम्न प्रकार से बना सकते हैं। ये है वन और फाइव डाइब्रोमो पेंटेन। अब इसकी हम क्रिया कराएं सोडियम इथॉक्साइड से तो दो स्टेप में होती है और यहाँ C S two C S two यहाँ से क्या जुड़ जाता है? सी, क्योंकि यहाँ से टू एच बी आर के अणु निकल जाते हैं। दो क्रियात्मक समूह युक्त कई यौगिक साइक्लोएल्कीन बनाते हैं जिनमें कि पाँच छः कार्बन परमाणु हो। अब यहाँ देखें हम मैग्नीशियम की प्रेजेंस में क्रिया करवाएं तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? C H two M G B R. फिर इसका हाइड्रोलिसिस करवाएं तो M G B R O H निकल जाएगा और यहाँ अल्कोहलिक ग्रुप में। फिर इसका हम निर्जलीकरण कराएंगे तो क्या होगा? ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ से एच निकल जाएगा और इस प्रकार से हमें साइक्लोएल्कीन व्युत्पन्न प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट मेथड है डैमजेनोव अभिक्रिया द्वारा भी कई अन्य उत्पादों के साथ साइक्लोएल्कीन बनती है। जैसे हम यहाँ देखें C H two C H two C H, ये साइक्लिक कंपाउंड है। इसकी जब हम नाइट्रस अम्ल से क्रिया करवाते हैं तो एन एच टू किस में कन्वर्ट हो जाता है? अल्कोहलिक ग्रुप में। फिर यहाँ से एच टू रिमूव होगा तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाता है, या फिर यहाँ से रिमूव हो तो इस प्रकार से साइक्लोएल्कीन बनती है। साइक्लोएल्केनों के हैलोजन व्युत्पन्नों की विलोपन अभिक्रिया विहाइड्रोहैलोजनीकरण द्वारा भी साइक्लोएल्कीनों को प्राप्त किया जा सकता है। ये क्या है? साइक्लोपेंटिल ब्रोमाइड। इसकी किससे क्रिया करवाएं? अल्कोहलिक के ओ एच के साथ, तो क्या प्राप्त होता है हमें? साइक्लोपेंटीन, और यहाँ से के बी आर निकल जाएगा और एच टू। नेक्स्ट मेथड है डाइब्रोमोसाइक्लोएल्केन जिंक के साथ विलोपन अभिक्रिया द्वारा विहैलोजनीकरण द्वारा भी साइक्लोएल्केन बनते हैं। यह है वन टू ब्रोमोसाइक्लोहेक्सेन। इसकी जिंक और एसीटोन के प्रेजेंस में क्रिया करवाई जाए तो ये बॉन्ड यहाँ तो यहाँ से निकल जाएगा, तो यहाँ क्या प्राप्त होगा हमें? साइक्लोहेक्सीन। तो इस प्रकार से हम विभिन्न मेथड्स के द्वारा हम क्या बनाते हैं? साइक्लोएल्कीन। अब हम देखेंगे कन्फर्मेशन ऑफ साइक्लोएल्कीन्स, साइक्लोएल्कीनों के संरूपण।
तो साइक्लोएल्कीनों में एक द्विबंध द्वारा जुड़े हुए दो कार्बन परमाणु sp2 संकरित होते हैं। ये दोनों कौन से होते हैं? Sp2 संकरित, जिनके समस्त बंध समतलीय होते हैं। अतः साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटीन जैसी छोटी वलय युक्त साइक्लोएल्कीनें केवल सिस रूप में ही समतल संरचनाएं होती हैं। इनमें sp3 carbon के बंध कोण में ऐंठन या डिसरोटेशन होने के कारण वलय अत्यंत तनाव में होती है, अतः इन यौगिकों का स्थायित्व कम होता है। साइक्लोपेंटीन की वलय भी सिस तथा लगभग समतल व तनावयुक्त होती है। साइक्लोहेक्सीन तथा उसके ऊपर के सदस्य तनाव विहीन झुर्री युक्त अतः स्ट्रेन फ्री पकड़ वलय के रूप में होते हैं। एक्स किरण विवर्तन अध्ययन से ये ज्ञात हुआ कि साइक्लोहेक्सीन का संरूपण हाफ चेयर अर्ध कुर्सी के रूप में होता है, जिसमें कि क्या होता है, वन टू थ्री और सिक्स एक ही तल में स्थित होते हैं, जबकि बचे हुए दो कार्बन परमाणु चार और पाँच में से एक तल के ऊपर होता है तो दूसरा तल के नीचे। तो ऐसे दो अर्ध कुर्सी संरूपण एक दूसरे में अंतर परिवर्तित होते रहते हैं। अब हम इन संरचना में देखें कि जो सी फोर है वह सी फाइव है के बंध सामान्य रूप से एक्सियल तथा एक्सियल तथा इक्विटोरियल अर्थात निरक्षीय या भूमध्य होते हैं, लेकिन जो सी थ्री है और सी सिक्स के बंध आभासी अक्षीय या क्वासिक्सियल क्वासी एक्सियल तथा आभासी निरक्षीय क्वासी इक्विटोरियल होते हैं। अतः इन्हें हम क्रमशः ए डैश और ई डैश के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। साइक्लोहेक्सीन के लिए एक अर्धनाव या हाफ बोट संरूपण भी संभव है, जिसमें कि सी फोर और सी फाइव दोनों तल के ऊपर होते हैं। ये क्या है? साइक्लोहेक्सीन का हाफ बोट कंफर्मेशन। अब हम देखेंगे साइक्लोएल्कीनों की रासायनिक अभिक्रियाएं। तो साइकिल साइक्लोएल्कीनों की प्रमुख रूप से दो प्रकार की अभिक्रियाएं संभव होती हैं। एक तो होती है योगात्मक और दूसरी कौन सी होती है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया। सब प्रथम हम देखेंगे योगात्मक अभिक्रियाएं या एडिशन रिएक्शन, हाइड्रोजन का योग या हाइड्रोजनीकरण। तो साइक्लोएल्कीने पैलेडियम उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन से योग करके क्या बनाती है? साइक्लोएल्कीन। यहाँ हम देखें साइक्लोहेक्सीन है, पैलेडियम उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन से योग करके क्या बनाएगी? साइक्लोहेक्सीन।
हाइड्रोजन का आकार छोटा होने के कारण यह वलय के साथ समपक्ष या सिस योग करता है। अतः यदि वन टू डाईमेथिल साइक्लोहेक्सीन लिया जाए तो cis one two dimethyl cyclohexane बनता है। यह cis one two dimethyl cyclohexene palladium उत्प्रेरक की प्रेजेंस में हाइड्रोजन से योग करके क्या बनाती है? Cis one two dimethyl cyclohexene. Halogen का योग या हेलोजनीकरण। साइक्लोएल्कीनों की हेलोजन के साथ ट्रांस योगात्मक क्रिया संपन्न होती है। सी सी एल फोर और C two H five O H की प्रेजेंस में बी are to से क्रिया करवाएं तो ये ट्रांस व्युत्पन्न हमें प्राप्त होता है। इसको हम निम्न क्रियाविधि के द्वारा समझ सकते हैं। यहाँ हम देखें जो ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन है, बी are to से क्रिया करेगा तो यहाँ एक साइड कार्बोकैटायन बनाएगा और फिर नेक्स्ट टाइम क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ से इस प्रकार से टूटेगा और ये वाला यहाँ अटैच होगा, तो ये एक दूसरे से ट्रांसपोजिशन में अभिक्रिया संपन्न होती है। अब हम देखेंगे हाइड्रोजन हैलाइड के साथ योग हाइड्रोहेलोजनीकरण। तो साइक्लोएल्कीने हाइड्रोजन हैलाइड के साथ योग करके क्या बनाती है, साइक्लोएल्कीन। तो यहाँ हम देखें साइक्लोहेक्सीन है, वो एच बी आर से क्रिया करेगी, क्या बनाती है, साइक्लोहेक्सिल ब्रोमाइड। यह अभिक्रिया क्षेत्र वर्णात्मक या रीजियो सेलेक्टिव होती है। अतः यदि कोई प्रतिस्थापी साइक्लोहेक्सीन लिया जाए तो अभिक्रिया मार्कोनिकोफ नियम के अनुसार होती है। यह है मैथिल साइक्लोहेक्सीन एच बी आर. तो मार्कोनिकोफ के नियम के अनुसार क्या होता है कि हाइड्रोजन वहाँ जुड़ेगा जहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु की संख्या अधिक होती है। तो यहाँ जुड़ेगा एच और इधर क्या जुड़ेगा, बी आर. क्या प्राप्त होगा हमें, one bromo one methyl cyclohexene. अब हम देखेंगे हाइपोहेलस अम्लों का योग, एडिशन ऑफ हाइपोहेलस एसिड। एल्कीनों की भांति साइक्लोएल्कीने भी हाइपोहेलस अम्लों के साथ योगात्मक क्रिया करके हेलोहाइड्रिन बनाते हैं। यह योग विपक्ष होता है। यहाँ देखें हम हाइपोहेलस क्लोराइड के साथ क्रिया करवाने पे ये योग कैसा होता है, ट्रांस। जल का योग या जलयोजन, एडिशन ऑफ वाटर और हाइड्रेशन। एल्कीनों की भांति साइक्लोएल्कीने भी तनु H two S O four के साथ क्रिया कराने पर जल का योग करके हाइड्रोक्सी यौगिकों निर्माण करती है। यह साइक्लोहेक्सीन वाटर से तनु H two S O four की प्रेजेंस में क्रिया करके क्या बनाएगी, साइक्लोहेक्सेनॉल। नेक्स्ट अभिक्रिया हाइड्रोबोरेकरण। साइक्लोएल्कीनों की डाइबोरेन के साथ क्रिया करवाकर उत्पाद को यदि हम क्षारीय हाइड्रोजन परऑक्साइड एच टू ओ टू के साथ अभिकृत करवाएं तो हमें क्या प्राप्त होता है, साइक्लोएल्केन।
नॉल। ये है साइक्लोहेक्सीन, इसकी हम बी टू एच सिक्स से क्रिया करवाएं डाइबोरेन से, तो यहाँ क्या हो जाएगा, बी एच टू ऐड हो जाएगा। फिर हाइड्रोजन परऑक्साइड की प्रेजेंस में किस में कन्वर्ट हो जाता है, साइक्लोहेक्सेनॉल। नेक्स्ट अभिक्रिया इसकी कार्बीन का योग, एडिशन ऑफ कार्बीन्स। साइक्लोएल्कीनों के साथ कार्बीन अथवा डाइक्लोरोकार्बीन का समपक्ष योग होता है और क्या प्राप्त होता है, बाइसाइक्लो उत्पाद। जैसे हम यहाँ देखें साइक्लोहेक्सीन है, ये डाइएजोमेथेन के साथ अल्ट्रावायलेट प्रकाश की प्रेजेंस में क्या बनाती है, बाइसाइक्लो योग। यहाँ क्या बन जाएगा, बाइसाइक्लो व्युत्पन्न। यहाँ हम देखें साइक्लोहेक्सीन है, chloroform C H C L three और ट्राईमेथिल टर्सरी ट्राईमेथिल पोटेशियम के साथ क्रिया करके क्या बनाएंगे, बाइसाइक्लो व्युत्पन्न। और यहाँ सी सी एल टू ऐड हो जाएगा, यहाँ से के सी एल और C S three C O S tertiary alcohol प्राप्त होता है। नेक्स्ट अभिक्रिया हम देखेंगे थाइसाइनोजन का योग। साइक्लोएल्कीने थायोसाइनोजन के साथ भी विपक्ष योगात्मक अभिक्रिया संपन्न करती है। एस टू सी एन का होल ट्वाइस थाइसाइनोजन, इसके साथ क्या होता है, S C N S C N क्या होता है, ट्रांसपोजिशन में। नेक्स्ट अभिक्रिया बेंजीन का योग या एडिशन ऑफ बेंजीन। ये बेंजीन के साथ भी योगात्मक अभिक्रिया करके साइक्लोएल्किल बेंजीन बनाती है। ये बेंजीन है, साइक्लोहेक्सीन है, क्या बनाएगी योगात्मक अभिक्रिया के, साइक्लोहेक्सिल बेंजीन। नेक्स्ट अभिक्रिया इसकी ऑक्सी मर्क्यूरीकरण या विमर्क्यूरीकरण। तो एल्कीनों की भांति साइक्लोएल्केनों में भी ऑक्सी मर्क्यूरीकरण विमर्क्यूरीकरण अभिक्रिया द्वारा द्विबंध पर मार्कोनी के नियम अनुसार जल के एक अणु का योग होता है। यह वन मैथिल साइक्लोपेंटीन। अब इसकी क्रिया हम किस करवाएं, एच जी ओ ए सी का होल ट्वाइस और टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन की प्रेजेंस में मर्क्यूरीकरण करवाएं तो इस प्रकार से इसका योग होगा H G O A C का और यहाँ क्या जुड़ जाएगा ओ एच। फिर N A B H four की प्रेजेंस में क्या हो जाता है, वी मर्क्यूरीकरण, और हमें क्या प्राप्त होता है, वन मैथिल साइक्लोपेंटेनॉल। अब हम देखेंगे ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं, ऑक्सीडेशन रिएक्शन। एल्कीनों की भांति साइक्लोएल्कीनें भी कई प्रकार के ऑक्सीकारकों से ऑक्सीकृत होकर विभिन्न उत्पाद बनाती हैं। जैसे साइक्लोपेंटीन है, यह osmium O S O four osmium tetraoxide के साथ ऑक्सीकरण करवाते हैं तो इस प्रकार से वलय का हाइड्रोक्सिलीकरण ओस्मियम टेट्रोक्साइड का एडिशन होगा। फिर जब हम जल अपघटन करवाएंगे तो क्या प्राप्त होगा हमें? Cis cyclopentane one two diol. Next अभिक्रिया है क्षारीय के एम एन ओ फोर के साथ भी साइक्लोएल्कीनों का समपक्ष हाइड्रोक्सिलीकरण होता है और हमें क्या प्राप्त होते हैं? वन टू डायोल। यह साइक्लोहेक्सीन है, ये M N O four minus से क्रिया करके इसका यहाँ पर इस प्रकार से एडिशन हो जाएगा। फिर जल अपघटन करवाएंगे तो क्या प्राप्त होता है हमें? Cis cyclohexane one two diol. ये परोक्सी कार्बोक्सिलिक अम्लों के साथ भी ऑक्सीकृत होकर एथॉक्साइड बनाती है। यह साइक्लोहेक्सीन, यह परोक्सी बेंजोइक अम्ल, इससे क्या करेगा? क्रिया करके साइक्लोहेक्सीन ऑक्साइड हमें बनाता है। ये एपोक्साइड अम्ल उत्प्रेरित जल अपघटन करवाएं तो क्या होगा? विपक्ष वन टू डायोल प्राप्त होते हैं। साइक्लोहेक्सीन ऑक्साइड है, इसका जब हम जलयोजन करवाते हैं तो क्या प्राप्त होता है हमें? विपक्ष cyclohexane one two diol. Next अभिक्रिया है ओजोनी अपघटन। एल्कीनों की भांति साइक्लोएल्कीनों का भी ओजोनी अपघटन होता है और उससे क्या होगी? वलय टूट जाती है और डाई हैलाइड उत्पाद बनता है। ये साइक्लोहेक्सीन ओ थ्री ओजोन के साथ क्रिया करके क्या बनाती है? पहले तो ओजोनाइड। जिंक और एसिटिक एसिड की प्रेजेंस में ये वलय यहाँ से ब्रेक हो जा रही है और हमें क्या प्राप्त होगा? सी एच ओ और C S O, one hexane one six diol. अब नेक्स्ट अभिक्रिया है इसकी थर्ड सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन या प्रतिस्थापन अभिक्रिया। परोक्साइड की उपस्थिति में अथवा उच्च ताप पर या सूर्य के प्रकाश में यदि साइक्लोएल्कीनों की अभिक्रिया कार्बन टेट्राक्लोराइड विलयन में एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड के साथ करवाई जाए तो वलय की एलिलिक स्थिति पर प्रतिस्थापन द्वारा ब्रोमीनीकरण की अभिक्रिया संपन्न होती है। ये क्या है? बेंजीन है। एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड के साथ जब इसकी अल्ट्रावायलेट प्रकाश में या गर्म किया जाता है तो क्या प्राप्त होता है हमें? थ्री ब्रोमोसाइक्लोहेक्सीन। अभिक्रिया किसके द्वारा संपन्न होती है? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के द्वारा। यहाँ हम देखिए जो एन बी आर है बंध टूटने पर बी आर फ्री रेडिकल बनता है जो कि निम्न अभिक्रिया द्वारा एच बी आर अणु व एक मुक्त मूलक बनाते हैं। बी आर फ्री रेडिकल है, यहाँ से एच बी आर निकल जाएगा और ये मुक्त मूलक बनेगा। यह H B R N bromosuccinimide अणु के साथ क्रिया करके एक ब्रोमीन अणु मुक्त करता है।
ये एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड है, एच बी आर से क्रिया करेगा यहाँ से, तो एच यहाँ अटैच हो जाएगा और बी are to यहाँ से निकल जाएगा। थर्ड स्टेप में क्या हुआ होगा कि जो बना हुआ मुक्त मूलक है वो ब्रोमीन अणु के साथ क्रिया करके उत्पाद बनाता है। ये यहाँ अटैच हो जाएगा, ब्रोमीन मुक्त मूलक यहाँ से निकल जाएगा। तो इस प्रकार उत्पाद के साथ एक बी आर मुक्त मूलक बनता है जो उपयुक्त संपूर्ण प्रक्रम को फिर दोहरा देगा और अभिक्रिया चलती रहेगी। एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड की विलेयता सी सी एल फोर में अत्यंत अल्प होती है और ब्रोमीन की सांद्रता अत्यंत कम होती है। अतः अभिक्रिया में योगात्मक अभिक्रिया की तुलना में प्रतिस्थापन अभिक्रिया ही प्रमुख रूप से चलती है और 80 से 90 परसेंट प्रतिस्थापन उत्पाद प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से साइक्लोएल्कीने योगात्मक ऑक्सीडेशन एवं सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देती है। Thank you.